नमस्कार दोस्तों, आप सबों का YouTube channel target point twenty three में स्वागत है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा अपना बेसिक डिटेल में क्या-क्या चीज़ें आप सुधार सकते हैं और कैसे सुधार सकते हैं, और करंट डिटेल में भी आप क्या-क्या चीज़ें सुधार सकते हैं और कैसे सुधार सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मुझे HRMS में आना है। आप, आपके पास फ़ोन है तो फ़ोन में आप क्रोम ब्राउज़र से में आप सर्च करके ऐप के माध्यम से नहीं हो पाएगा, दिक्कत आएगा, इसलिए आपको जा कर के क्रोम ब्राउज़र के माध्यम से जाकर सर्च करना है और HRMS I D डालना है। HRMS I D डालेंगे, यहाँ पे पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको कैप्चा भरना है। कैप्चा भरने के साथ आप लॉगिन करेंगे। दोस्तों, मैं लॉगिन पहले से कर चुका हूँ, इसलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड टाइम में मैं पहले से लॉगिन कर लिया था। आपको यहाँ आना है। अगर आप मोबाइल से भर रहे हैं तो आपको लेफ़्ट साइड में आना है। यहाँ पे आपको मिलेगा एक एरो दिखेगा, एरो पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से डैशबोर्ड खुलेगा। आपको डैशबोर्ड पे इसके देख रहे हैं एम्प्लॉय सेल्फ सर्विस है, यहाँ पे आके आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, इसके नीचे आपका एक और नीचे इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं व्यू एडिट माई डिटेल, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे बहुत सारा चीज़ें खुल के आ रहा है, आपके सामने एक नया पेज खुला हुआ है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं basic information, family, communication, personal, qualification, current, bank, बहुत सारा चीज़ें हैं यहाँ पे। मैं बेसिक दो चीज़ों पे आज आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। एक तो बेसिक इन्फॉर्मेशन, दूसरा करंट। इन दोनों के अंदर हम क्या-क्या चीज़ें सुधार सकते हैं और कैसे सुधार सकते हैं, ये सारी जानकारी मैं आपको आज दूंगा। तो दोस्तों, बेसिक इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन पे आप आगे यहाँ पे क्लिक करेंगे, देख पा रहे हैं हम उन्हीं चीज़ों को सुधार पाएंगे जिनके राइट साइड में आपको छोटा सा बॉक्स दिखेगा। बॉक्स दिखेगा, बॉक्स पे आप क्लिक करेंगे तभी उस वो चीज़ें आप सुधार पाएंगे। तो इसमें हमको आप देख पा रहे हैं एम्प्लॉय नेम, रिलीजन, आप इसमें कुछ भर सकते हैं या सुधार सकते हैं। बर्थ प्लेस भी आप डाल सकते हैं या सुधार सकते हैं। आपके डेट ऑफ बर्थ में गड़बड़ी हुआ है तो आप यहाँ राइट साइड में आएंगे, देख पा रहे हैं यहाँ डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है, राइट साइड में आएंगे, क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ही हाईलाइट होगा। जैसे मैं एक चीज़ आपको दिखा रहा हूँ, अगर यहाँ क्लिक किया तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ कुछ। इसी प्रकार जब यहाँ मैं क्लिक करूँगा तो इसमें डेट ऑफ बर्थ बदल सकता हूँ, लेकिन उसके लिए आपको यहाँ डेट ऑफ बर्थ प्रूफ लगाना पड़ेगा। जो भी चीज़ आप सुधारेंगे उसके लिए। उसके बाद अपना यहाँ हिंदी में नाम है, कंट्री है, तो जो भी चीज़ें सुधार पाएंगे आप यहीं से सुधार सकते हैं। और उसके लिए आपको यहाँ पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाना है। नीचे आकर के एक बॉक्स है, तो यहाँ पर आप क्लिक करके सबमिट करेंगे। लेकिन सब मेन चीज़ें करंट में आई है, इसमें आप सुधारने के लिए आपको करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। करंट पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। रीजन इसमें भी आपको डालना होगा करंट में क्या क्या सुधार रहे हैं आप। इसमें करंट में से आप Appointment डेट सुधार सकते हैं। जैसे कि गलती से HRMS में मेरा सर्विस रिकॉर्ड में कुछ और है, HRMS में गलती से गलत चढ़ गया है, तो आप यहाँ से क्लिक करके बॉक्स में अपना बॉक्स में क्लिक करेंगे और अपना Appointment डिटेल सुधार सकते हैं। करंट जोन भी आप सुधार सकते हैं, करंट स्टेशन सुधार सकते हैं, लियन जोन सुधार सकते हैं। जिन जिन में बॉक्स लगा हुआ है, PH quota, ticket number, railway group, cadre, NPS scheme, जो भी आपको गलत लगेगा आप उसमें सुधार सकते हैं। bill unit, आप mode of appointment, current unit, current working office, workshop number, liaison unit, service status, gazetted, non gazetted, PF number, PRAN number, जो भी आपको इसमें आपका अगर शो नहीं कर रहा है वो आप डाल सकते हैं, नया भर सकते हैं, जो कि जिसमें इसमें ब्लैंक है तो आप इसमें भर सकते हैं। और जो गलत लग रहा है उसको आप यहाँ से बॉक्स में क्लिक करके नया डाल के आप सुधार सकते हैं। बॉक्स में डालेंगे इस तरह से खुल जाएगा, आप इसमें डाल सकते हैं, सुधार कर सकते हैं। अब इसके नीचे आइए, अब इसमें से आप पे लेवल सुधार सकते हैं, department, sub department, designation, section, MSCP, DPC, जो भी आपको लगा रहेगा सुधार सक लगा सकते हैं इसमें। बेसिक पे, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से सुधार सकते हैं। और दोस्तों ये सब चीज़ें जैसे Appointment हो गया, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसा था, ये सब जब तक आप नहीं सुधारेंगे तब तक आप mutual transfer का फॉर्म तो नहीं भर सकते हैं। बाकी चीज़ें आगे चल के और भी दिक्कत होने वाला है। इसलिए जो चीज़ें आपका गलत है, आप HRMS अगर अभी तक नहीं खोल के देखें, नहीं या गलत है तो आप थोड़ा सा वो कर रहे हैं कि चलो यार अब आगे सुधार लेंगे, तो ऐसी भावना मत रखिए। जो चीज़ें गलत है उसको जितना जल्द हो सके अपना सुधरवा लीजिए सारी चीज़ें। इस तरह से आप करंट वाला चीज़ें भी सुधार सकते हैं दोस्तों। ये सारे लोगों का कहना है कि मुझे Initial Appointment में दिक्कत है, बहुत सारी चीज़ें इनिशियल चीज़ें जो उस समय प्रारंभिक में था वो सारी चीज़ें गलत आ गया है, इसके चलते mutual transfer नहीं आ रहा है, नहीं लग पा रहा है। तो उसके लिए मैंने पर्सनली Initial Appointment, ये देख पा रहे हैं Initial Appointment है, पर्सनली मैंने उसके लिए एक वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही।
अगर दोस्तों मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई भी दिक्कत हो HRMS से रिलेटेड तो आप बेहिचक कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके कमेंट के जवाब देने का और आपकी समस्याओं को दूर करने का। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।